क्या GST में रोड पर्मिट की आवशक्ता होगी? उत्तर है हाँ, लेकिन इसका नाम रोड पर्मिट नहीं होगा. इसे E-Way Bill के नाम से जाना जाएगा. जब भी कंसाइनमेंट की वैल्यू 50,000 रुपे या इससे जादा होगी, तो E-Way Bill जनरेट करना अनिवार्य होगा. आईए, हम E-Way Bill को एक साधारन उधारन की सहाइता से समझें. मान लिजे कि A एक मुंबई में सप्लायर है, उसे पूने के एक व्यक्ति B को माल भेजना है. इस स्थिती में दो सिचुएशन्स हो सकती है. पहली यह है कि A खुद से यानि कि बिना किसी टांस्पोर्टर की सहाइता से अपने खुद के या किराए के वाहन से B को माल भेजता है. तोसरी यह है कि A किसी टांस्पोर्टर की सहाइता से B को माल भेजता है. पहली स्थिती में जब A खुद से यानि की बिना किसी टांस्पोर्टर की सहाइता से अपने खुद के या किराय की वहान से B को माल भीजता है तब A माल की मोमेंट सुरू होने से पहले ही GST वेबसाइट पर from GST INS1 के part A में बेजे जा रहे हैं माल की डिटेलस को भर देगा फिर from GST INS1 के ही part B में वहान की डिटेलस को भर देगा जब part A और part B दोनों भर दिये जाएंगे तब A, E wave will generate कर सकेगा दूसरी स्थिती में जब A इसी टांस्पोर्टर की सहायता से B को माल भीचता है एसे स्थिती में A माल की मोमिन्ट सुरू होने से पहले ही GST वेबसाइट पर फॉम GST INS 1 के पार्ट A में भेजे जा रहे माल की डिटेल्स को भर देगा फिर फॉम GST INS 1 के ही पार्ट B में ट्रांस्पोर्टर की डिटेल्स को भर देगा जब पार्ट A और पार्ट B दोनों ही भर दिये जाएंगे तब ट्रांस्पोर्टर E-Waybill जनरेट कर सकीगा E-Waybill जनरेट होने पर एक E-Waybill नंबर जनरेट होगा जो कि सप्लायर, ट्रांस्पोर्टर और रेसिपियंट तीनों के पास उपलब्द हो जाएगा रेसिपियंट को E-Waybill में दी गई कंसाइन्मेंट डिटेल्स को भरतर गंटों में स्विकार या एस्विकार करना पड़ेगा अगर भैतर गंटों में रेसिपियंट E-Waybill में दी गई कंसाइन्मेंट डिटेल्स को ना तो स्विकार करता है और ना ही अस्विकार करता है तो यह मान लिया जाएगा उसने कंसाइन्मेंट डिटेल्स को स्विकार कर लिया है हर एक E-Waybill का एक validity period होगा यह validity period माल के transportation की दूरी पर निरभर करेगा यदि यात्रा की दूरी 100 km से कम है तो validity period E-Waybill के generation के समय से एक दिन होगा यदि यात्रा की दूरी 100 km या उस सिच्छादा लेकिन 300 km से कम है तो validity period 3 दिन होगा इदि यात्रा की दूरी 300 km या उस से जादा लेकिन 500 km से कम है तो validity period 5 दिन होगा इदे यात्रा की दूरी पांस्सो किलोमेटर या उससे ज़्यादा लेकिन हजार किलोमेटर से कम है तो वैलिडिटी पिरियड दस दिन होगा यदि यात्रा की दोरी 1000 किरोमेटर या उससे जादा है तो वैलिरिटी पिरियड 15 दिन होगा अगर एक e-vail जनरेट किया गया है लेकिन माल या तो ट्रांसपोर्ट ही नहीं किया गया या e-vail में दिएके डिटेल्स के अनुसार माल ट्रांसपोर्ट नहीं किया गया तो e-vail जनरेशन के 24 घंटे में रद किया जा सकेगा